Hello friends, MS coder में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे interface के बारे में कि interface क्या होता है, इसकी डेफिनेशन के बारे में जानेंगे और इसका एक प्रोग्राम बनाकर भी देखेंगे। तो इस वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। Explain interface with example. It is it is just like a class. ये जो interface होता है ये एक क्लास की ही तरह होता है, यानी कि जिस तरह से हम क्लास की बॉडी के अंदर कोडिंग करते हैं ठीक उसी तरह से interface की भी क्या होती है, एक बॉडी होती है। It is a group of abstract methods, यानी कि जो interface के मेथड्स होते हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट होते हैं। एब्स्ट्रैक्ट उन मेथड को बोलते हैं हम जिनकी हम बॉडी नहीं देते, मतलब ऐसे मेथड जिसको क्या करते हैं हम केवल डिक्लेयर करते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर एक example ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए हमने क्या बनाया है, ये एक interface का सिंटैक्स होता है। सबसे पहले आप एक्सेस मॉडिफायर दीजिएगा, interface कीवर्ड यूज़ कीजिएगा और आप अपने interface का कोई भी नाम दे दीजिएगा और ये इसकी बॉडी यहाँ पर स्टार्ट होती है और यहाँ पर इस तरह से क्लोज होती है। अगर मैं यहाँ पर कोई भी एक मेथड बनाऊँ जैसे पब्लिक वॉइड फन वन करके, तो ये क्या होगा, ये बाय डिफ़ॉल्ट पब्लिक भी होगा। अगर मैं यहाँ पर पब्लिक यूज़ ना करूँ तो ये बाय डिफ़ॉल्ट पब्लिक भी होगा और एब्स्ट्रैक्ट भी होगा। यहाँ पर देखिए हमने सेमी कोलन दिया है, इस मेथड को केवल डिक्लेयर किया है, यानी कि इस मेथड की बॉडी नहीं दी है। ये हमने प्रोग्रामर को बता दिया है कि जो भी क्लास इस interface को इम्प्लीमेंट करेगा उसको इस मेथड की बॉडी देनी होगी। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि एब्स्ट्रैक्ट मेथड किसको बोलते हैं। एब्स्ट्रैक्ट मेथड उस मेथड को बोलते हैं जिसकी बॉडी हमें, यानी कि जिसकी जो डेफिनेशन होती है वो हम सब क्लास के अंदर देते हैं, यानी कि इम्प्लीमेंटेड क्लास के अंदर देते हैं। An interface can be achieved by implementing into a class, यानी कि अगर आपको interface को अचीव करना है तो वहाँ पर आ, आपको क्या करना होगा, इसको इम्प्लीमेंट करना होगा एक क्लास के अंदर। A class that implements an interface must implement all the method in the interface, यानी कि अगर कोई क्लास, देखें यहाँ पर हमने एक interface बनाया हुआ है, अगर कोई क्लास इस interface को इम्प्लीमेंट करता है तो उस क्लास को क्या करना होगा, इसके जितने भी मेथड्स हैं उन सब के मेथड्स की बॉडी प्रोवाइड करनी होगी। अगर वो क्लास ऐसा नहीं करेगा, यानी कि मेथड की डेफिनेशन नहीं देगा, तो वो क्लास भी क्या बन जाएगा, एब्स्ट्रैक्ट क्लास बन जाएगा और एब्स्ट्रैक्ट क्लास को फिर दूसरी क्लास एक्सटेंड करेगी और फिर एब्स्ट्रैक्ट क्लास के मेथड की डेफ, की डेफिनेशन देगा। तो I hope कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर interface से रिलेटेड हमने कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं और इंटरव्यू में भी पूछ लिए जाते हैं। तो चलिए इन पॉइंट्स को पढ़ते हैं। Interface does not have constructor, यानी कि interface के अंदर कोई भी कंस्ट्रक्टर नहीं होता है।
Interface can not be instantiated, यानी कि जो interface होता है आप उसका ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि interface क्या होता है। interface एक सिंपल क्लास की ही तरह होता है, लेकिन interface का आप ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते। interface के अंदर जितने भी मेथड होते हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होते हैं, पब्लिक और एब्स्ट्रैक्ट होते हैं। तो चलिए अब हम इसका एक सिंपल सा प्रोग्राम बनाकर देख लेते हैं। एक interface बनाते हैं, interface कीवर्ड यूज़ करते हैं interface को डिक्लेयर करने के लिए। नेम कुछ भी ले सकते हैं हम यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए interface को हमने डिक्लेयर कर दिया है और इसके अंदर एक मेथड हम ले लेते हैं वॉइड फन। और इस मेथड की अगर मैं यहाँ पर बॉडी दूंगा तो यहाँ पर देखिए ये एरर दे रहा है। एरर क्यों दे रहा है? क्योंकि अभी अभी हमने जाना था कि जो interface के जितने भी मेथड होते हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट होते हैं। और एब्स्ट्रैक्ट मेथड का कभी भी हम बॉडी नहीं देते, उसको सिर्फ डिक्लेयर करते हैं। तो यहाँ पर हम इसको डिक्लेयर करेंगे, इसका जो बॉडी होगी उसकी बॉडी उस क्लास के अंदर देंगे जो क्लास इसको क्या करेगा, इंप्लीमेंट करेगा। अगर मुझे इस मेथड को यूज़ करना है तो इस मेथड को यूज़ करने के लिए interface को इम्प्लीमेंट करना होगा। तो यहाँ पर एक क्लास बना लेते हैं हम, क्लास क्लास ले लेते हैं हम यहाँ पर बी नाम का, और इस क्लास के अंदर इम्प्लीमेंट्स करेंगे हम इसको क्लास interface ए को। तो यहाँ पर जैसे ही interface को हमने इम्प्लीमेंट किया तो क्लास का जो नेम है बी के अंदर आपको रेड दिखाई दे रहा होगा, यानी कि यहाँ पर ये आपको बता रहा है कि भैया आपने interface को तो इम्प्लीमेंट कर लिया, लेकिन इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको इसकी बॉडी के अंदर एक मेथड दिखाई दे रहा है, इसकी बॉडी यहाँ पर दीजिए, यानी कि इसको डिफाइन कीजिए। तो यहाँ पर इस पर कर्सर लाइएगा और ऐड एंड इम्प्लीमेंटेड मेथड पर लाइएगा, तो यहाँ पर आपको ये जो मेथड है वो खुद से यहाँ पर पूरा ओवरराइड हो जाएगा। अब इस मेथड की बॉडी के अंदर कुछ भी आप दे सकते हो, जो आप यहाँ पर स्टेटमेंट देना चाहते हो। तो हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं कुछ भी, और यहाँ पर टाइप करते हैं हम it is overrided method of interface. तो यहाँ पर आते हैं और इसका एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं। इस क्लास के अंदर आइएगा और ऑब्जेक्ट हम किसका बनाएंगे, इसका, यानी कि क्लास बी का। तो क्लास बी का यहाँ पर हम ऑब्जेक्ट बनाएंगे न्यू, और बी से डॉट करेंगे हम फन। अब यहाँ पर देखिए हम इस प्रोजेक्ट को, प्रोग्राम को रन करते हैं तो इस आइकन पर आकर प्रेस कीजिएगा तो जो प्रोग्राम है वो रन हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आउटपुट में आपको मिल जाएगा it is overridden method of interface, यानी कि interface के अंदर जो भी मेथड होगा उसको अचीव करने के लिए आपको क्या करना होगा, उसको डिफाइन करना होगा। अगर आप इसको डिफाइन नहीं करेंगे, देखिए सपोज कीजिए कि मैं यहाँ से इसको कमेंट आउट कर देता हूँ, कमेंट आउट कर दिया तो ये प्रोग्राम रन ही नहीं होगा। यहाँ पर कंपाइल टाइम ये एरर दे, दे देगा, क्योंकि interface के अंदर जो मेथड्स होते हैं उसको हमें डिफाइन करना होता है, जो जो क्लास उस interface को क्या करती है, इम्प्लीमेंट करती है। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से interface को हम अचीव कर सकते हैं, interface क्या होता है और उसको यूज़ करने का पर्पज़ क्या होता है। तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही रखते हैं। आने वाली वीडियोस में जो जावा के दूसरे कॉन्सेप्ट हैं उनको जानेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करके अपने चैनल को ज़रूर subscribe कर लीजिएगा। Thanks for watching.